हाय फ्रेंड्स, welcome back. आपने dum aloo तो कई बार बनाए होंगे, but I can guarantee you कि इस स्टाइल से बिल्कुल भी नहीं बनाए होंगे। तो चलिए फिर जल्दी से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैंने आलू ले लिया है जिसको मैं ऐसे राउंड कट कर रही हूँ। वैसे तो dum aloo के लिए वो छोटे वाले आलू होते हैं, राउंड राउंड छोटे छोटे, बट मेरे पास वो नहीं थे तो मैंने रेगुलर वाले आलू ले लिए हैं, बिल्कुल मीडियम साइज़ वाले। और इसको ऐसे हमने कट कर लेना है। थिकनेस आप देख सकते हो कि मैंने कितने थिकनेस इसको दी है, तो उसी हिसाब से आपको सेम शेप और सेम साइज़ से सारे आलू कट कर लेने हैं। तो मेरे सारे आलू जो हैं कट हो चुके हैं। अब इसको फ्राई करना है हमने। तो फ्राइंग के लिए ऑयल भी रेडी है मेरा गैस पे। तो ऑयल के अंदर जैसे ही ऑयल गर्म होगा इसके अंदर आलू डाल देंगे। तो आलू को हमने गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन नहीं होना चाहिए कलर, हल्का सा लाइट गोल्डन होना चाहिए, बट गोल्डन होना चाहिए। तो अभी ये गोल्डन हो चुके हैं तो इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो बाहर निकालने के बाद हमने इसको मैरिनेट करना है, जो कि है बिल्कुल मेन स्टेप। अगर आप dum aloo मैरिनेट करके बनाओगे ना तो सीरियसली आपको नॉर्मल dum aloo से तो बहुत ही अलग टेस्ट आने वाला है। तो मैरिनेशन रेडी करते हैं। मैरिनेशन के लिए मैंने दही ले लिया है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर एंड नॉर्मल वाला, और ज़्यादा खट्टा दही नहीं है। इसके अंदर मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सॉल्ट और हल्दी डाल देंगे। साथ में देगी मिर्च यूज़ कर रही हूँ फॉर गुड कलर। साथ में मैंने यूज़ कर लिया है सूखा धनिया दो चम्मच, और इसको मिक्स कर लेना। और जब ये ऐसे बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन जाए और सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं, फिर इसके अंदर डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू। और फ्राइड आलू को भी इन मसालों के साथ हमने मिक्स करके साइड पे रखना है। जब तक ये मैरिनेट होंगे तब तक हम अपना तड़का रेडी कर लेंगे dum aloo के लिए। तो मैंने एक फ्रेश कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर डालेंगे सबसे पहले ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म होगा जाएगा तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च मैं यूज़ कर रही हूँ, दो सूखी लाल मिर्च हैं जिनको मैंने तोड़ के डाल दिया है। जीरा डाल दिया है एक चम्मच, साथ में डालेंगे हींग। हींग तो ज़रूर डालना, बहुत सही फ्लेवर दे दी है। साथ में मैं अब डाल रही हूँ एक बड़ा प्याज ग्राइंड करके। अब ग्राइंड करके जो प्याज हम डालेंगे इसको हमने पकाना है, एकदम गोल्डन ब्राउन करना है। और आपको ऐसे करछी से इसको चलाते जाना है, बिल्कुल भी प्याज जो है जलना नहीं चाहिए। अगर आपको लगे थोड़ा थोड़ा जल रहा है तो आप थोड़ा सा पानी डाल के इसको सेट कर सकते हो। तो अभी ये बिल्कुल सुंदर सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसके अंदर मैं डालूंगी एक छोटा टमाटर। छोटा टमाटर ही यूज़ करूँगी मैं एक, वो भी क्योंकि हम दही यूज़ कर रहे हैं तो हमने थोड़ा सा इसका जो खट्टापन है उसका भी ध्यान रखना है। साथ में मैंने डाल दिया है हरी मिर्ची और कसूरी मेथी अपने हैंड्स के साथ क्रश करके, और इसको मिक्स कर देना है। मिक्स करके सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट के बाद ही जो हमने अभी मैरिनेशन बनाया था वो डालेंगे। तो मैरिनेशन इसके अंदर जाएगा तो आप देख सकते हो एकदम अभी थिक हो चुका है मैरिनेशन। That means ये बहुत सही से ना आलू के साथ सारा मसाला मिक्स हो गया है और सारा कुछ इसके अंदर डाल देंगे। इनफैक्ट जो हमने उसके साइड पे जो मसाला लगा था उसको भी पानी डाल के थोड़ा सा धो के इसके अंदर डाल दिया ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो, और ऐसे मिक्स कर देंगे। अब हमने बेसिकली इसको मेन पकाना है। ये जो मसाला बन गया है ना, इसको पकाने का मेन मेथड है। आप इसको धीरे धीरे पकाइए, बिल्कुल आपको मीडियम लो गैस ही रखनी है और इसको चलाते जाना है और तब तक पकाना है जब तक प्रॉपर एकदम तेल ना छोड़ दे और ऐसे मसाले एकदम जब पक जाएंगे ना तो एकदम इकट्ठे हो जाएंगे। अभी ये पानी डालने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इस टाइम पे हम पानी डालेंगे। तो मैं यूज़ कर रही हूँ दो ग्लास पानी। तो कंसिस्टेंसी का ध्यान आप खुद रख सकते हो, आपको जितना पतली सब्जी चाहिए आप उस हिसाब से पानी डालिए और इसको पकाना है ढक के दस पंद्रह मिनट के लिए, ताकि सारा जो मसाला है आलू के अंदर चला जाए। लास्ट में मैंने डाल दिया है गरम मसाला और बहुत सारा हरा धनिया और इसको अभी हमारे dum aloo बनके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो आप ये मैरिनेशन वाले dum aloo ज़रूर ट्राई करना, आपके भी बहुत ही अच्छे बनेंगे। Do share this recipe with your family and friends. अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है then like it. See you in the next video with more new recipes. Till then bye.